नमस्कार। kahanigold में aaj suniye प्रबोध कुमार गोविल जी की लिखी कहानी, अब नहीं आयेंगे वे। गौरा, ओ गौरा, अम्मा ने चिल्लाकर आवाज़ लगाई। जाने कहाँ मर गई। इसे तो जब देखो तब बाहर ही भागने की लगी रहती है। जरा काम से फुर्सत मिली और निकल भागी। अब जरा जरा से काम के लिए चिल्लाते फिरो। इस लड़की का भी दिमाग सातवें आसमान पर चढ़ गया है। अब सुनती ही नहीं किसी की। क्या है अम्मा जी? हाफती हुई गौरा ने दौड़कर बरामदे में कदम रखा। अरे कहाँ चली गई थी? देख तो ये कबूतर मरे, नाक में दम किए दे रहे हैं। यहाँ घोंसला रख रहे हैं शायद। गंदगी से एक तो वैसे ही फुर्सत नहीं, फिर ये तिनके लाला कर बिखेरे जा रहे हैं। साफ कर दे इसे जरा झाड़ू लगाकर। गौरा धीमी चाल से झाड़ू लेने चली गई। अम्मा ने वहीं बैठकर खाट पर पैर पसारे और मटर की फलियां लेकर छीलने बैठ गईं। बाहर तेज धूप निकली हुई थी। बिल्कुल गर्मी का सा मौसम हो रहा था। धूप अब सुहाती नहीं थी, इसलिए अम्मा ने चारपाई यहाँ सरका ली थी। देखो मरा रुपए पाँव दे गया है और दाने नहीं है चार भी। हर जगह लूट है लूट। कमबख्त कह रहा था कि एकदम ताजी है। अम्मा बड़बड़ाती जा रही थी, मानो अपने से ही कह रही हूँ। अरे ऐसे क्या हाथ जाएगा तेरा, वो बाहर वाला स्टूल उठा कर ला, उस पर चढ़कर साफ कर, और देख थोड़ी दूर जाकर फेंकना, कहीं यहीं डाल देगी तो फिर से उठा उठा कर धर लेंगे। गौरा स्टूल पर चढ़कर झाड़ झाड़ कर कबूतरों का अब तक का परिश्रम बराबर किए दे रही थी। गुटुरगू गुटुरगू करते वो दूर बिजली के तार पर जा बैठे थे और सूनी आंखों से अपने आशियाने का उजड़ना देख रहे थे। इस समय घर में कोई नहीं था। तीनों छोटे बच्चे स्कूल कॉलेज गए हुए थे। बड़ा अनंत ऑफिस गया हुआ था। बच्चों के पिता ऑफिस के ही काम से कहीं दौरे पर गए हुए थे। दोपहर के भोजन से निपटकर मिसेस तिवारी भी पड़ोस में गई हुई थी, मेहरा साहब के यहाँ। मयंक के स्वेटर के लिए बुनाई का नमूना सीखना था उनकी पत्नी से। अनंत की बहू गीता तो आजकल थी ही नहीं, पीहर गई हुई थी, और इसलिए इस एक छत्र साम्राज्य में अम्मा से शासित होने वालों में या तो नौकरानी गौरा थी या फिर ये सन्नाटा। अम्मा का क्रोध कबूतरों और सब्जी वाले से गुजरता हुआ बरबस न जाने कब अनंत पर चला आया।
इसे देखो लाट साहब को, अब ऑफिस दूर पड़ता है। अरे आज क्या नया आया है तू इस घर में? बीस बरस हो गए। पढ़ता था तब भी क्या पास में था तेरा कॉलेज? साइकिल से वहीं आधे घंटे का रास्ता था सारा। मगर अब इंजीनियर हो गया है ना तो शर्म आती होगी साइकिल चलाने में। कहा स्कूटर ले ले तो वह पटरानी गीता बोल पड़ी बीच में। रोज इतनी दूर जाने में आधा वेतन तो पेट्रोल में ही निकल जाएगा। लो और सुनो, तू ही तो रह गई है घर में सबके वेतन का हिसाब देखने रखने वाली। साल भर से तू आई है इस घर में, उससे पहले तो हम ही रहते थे। हम सब क्या जाहिलों की तरह रहते थे, जो तू ही तौर तरीके सिखाएगी हमें। अरे पढ़ लिख कर इतनी समझदार हो गई है तो थोड़ी सी बेशर्मी और क्यों नहीं साध लेती? साफ साफ क्यों नहीं कहती कि भरे पूरे घर में अपने नाज नखरों के साथ रहने को नहीं मिलता। अलग चाहिए घर इन्हें, जिससे कोई रोकने टोकने वाला ना हो। आराम से मियाँ बीवी बैठे चोच लड़ाते रहें। अरे यहाँ कौन कुछ कहता है तुझे? और कहकर जबान गंदी भी कौन करे? तू कौन सी सुन रही है किसी की? कमर देखो तो ब्लाउज से निकली पड़ रही है बाहर। पल्ला ले रखा है मेम साहब ने ऐसे, जैसे भैंस के सिर पर किसी ने रुमाल धर दिया हो। तमीज तहजीब थोड़े ही शामिल है आजकल की पढ़ाई लिखाई में। चूल्हे में जाए ऐसी पढ़ाई। अम्मा की कल्पना के तरकश से निकलकर जाने कितनी तीर बहू पर बरसते कि तभी मटर के दाने से हरा घिनौना कीड़ा उनकी हथेली पर आ गिरा। अम्मा ने उछलकर हाथ झटक दिया। देखो तो, आधी तो कानी कुतरी ही भेड़ गया है मरा। सब्जी क्या खाक बनेगी इनकी? गौरा अरे फिर कहाँ जा मरी? ले जा, ये छिलके फेंक दे कचरे के डिब्बे में और इन्हें ले जाकर रसोई में रख दे, शाम को बनेंगी ये। जरा देख जाकर छत पर पापड़ सूखे कि नहीं। सूख गए हों तो उठा ला, चिड़िया ही खा गई होगी आधे तो। चोच मारकर इधर उधर तो कर ही दिए होंगे। यही तो मुसीबत है। अम्मा गौरा को आदेश देकर उठी और बटन टाकने को पड़ी जयंत की कमीज उठा लाई। कबूतरों ने मानो ऐसे आसानी से हार जाना नहीं सीखा था। वो फिर उसी धैर्य से एक एक तिनका उठाकर ठीक उसी जगह पर रखे चले जा रहे थे, जैसे उन्होंने भी जानबूझकर अम्मा को ही सताने की ठान रखी थी। शाम को चार बजे के करीब मिसेस तिवारी ने स्वेटर बुनते हुए घर में कदम रखा। साथ में थी मिसेस मेहरा।
गौरा, अम्मा कहाँ हैं? सो रही हैं क्या? अच्छा अच्छा सोने दे। बच्चे आए स्कूल से? आते ही होंगे। चल तू रसोई में जाकर चाय का पानी चढ़ा दे। आइए ना। अरे आप तो खड़ी ही रह गई, बैठिए। मिसेस मेहरा ने बैठते हुए एक नज़र कमरे के दरवाजे पर डाली और पूछा, बहू गीता नहीं है क्या घर में? नहीं, गीता तो परसों ही पीहर चली गई ना, बहुत दिन हो गए थे। कहने लगी अभी घर में सब लोग आए हुए हैं, भाई भाभी वगैरह, थोड़े दिन रह आऊँ वहाँ भी। मैंने भेज दिया। अच्छा है, भाई भाभी तो बेचारी के आते भी हैं, साल में एक आध बार मुश्किल से। रह लेगी वहाँ भी दस पाँच दिन। आपके नीचे वाले किराएदार अच्छे हैं, बड़े मिलनसार हैं। अच्छा, आपसे हो गई क्या उनकी पहचान? वैसे हैं तो काफ़ी अच्छे लोग, मेलजोल रखने वाले हैं। आई थी उस दिन घर। हाँ, एक बात पूछूं? वही बता रही थी कि अनंत कहीं अलग मकान लेने की सोच रहा है। सच है क्या ये? श्रीमती तिवारी ने थूक गटकते हुए कहा, नहीं जी, वैसे ही एक दिन बात हो रही थी कि बच्चों को भी कॉलेज दूर पड़ता है, उसे भी काफ़ी दूर जाना पड़ता है, इतना समय खराब होता है आने जाने में, तो क्यों ना उस तरफ कोई छोटा सा मकान देख लें इनके लिए। पर वह तो वैसे ही बात थी, उसे क्या इन्होंने यहाँ वहाँ पहुँचानी भी शुरू कर दी? नहीं नहीं, आप गलत समझ रही हैं, मैंने तो वैसे ही ज़रा पूछ लिया था। उन बेचारियों ने तो ऐसा कुछ विशेष कहा भी नहीं था। श्रीमती मेहरा ने सफाई दी। कबूतर आखिर नहीं माने। उन्होंने भी गौरा और अम्मा से मोर्चा लेकर अपना घोंसला वहीं रख लिया। अम्मा लाख बिगड़े, पर अब क्या अंडे फिकवा देंगी वहां से? राम राम, ये पाप नहीं होने देंगी वे। बेचारे जीव ही हैं, क्या फर्क पड़ता है। अब तो फिर वे शोर भी नहीं करते हैं। घोंसला बनाने के लिए यहाँ वहाँ तिनके लिए उड़ते फिरते थे, तब गंदगी होती थी, सारे में गुटरगू गूंजती रहती थी। अब देखो कैसी दुबकी हुई सारा दिन अपने अंडों पर बैठी रहती है, आंखें मटकाती। गौरा कभी उन्हें वहां से उड़ाने की कोशिश भी करती तो अम्मा उसे डपट देती, अरे क्यों मरी जा रही है, जरा एक बेर झाड़ू लगा देने में क्या दम निकलता है तेरा, जो पीछे पड़ी है उसके, मत छू उसे। दोपहर को जब अम्मा घर में अकेली सी होती हैं तब जी ही बहलता है उनका इस गुटरगू से। बच्चों के इम्तिहान सिर पर आ रहे हैं, तो सब अपनी अपनी पढ़ाई में जुट गए। उस दिन खाना खाकर जयंत पढ़ने के लिए अपनी किताबें खोजता हुआ भाभी के कमरे में आया तो किताबें वहां नहीं थीं। भाभी से पूछा तो उन्होंने तुनक कर उत्तर दिया, बाहर पड़ी है, मैं ही रखाई थी, यहाँ सारे में फैली पड़ी थी। एक पलंग डालने लायक तो जगह है कमरे में, फिर वो भी इस तरह भूसा खाना सा भरा रहेगा तो आखिर कोई तो जगह होनी चाहिए ना उठने बैठने की।
पर भाभी, आप मुझे ही कह देती, मैं उठाकर ले जाता। मैं तो यहाँ खाली पड़ा देखकर पढ़ने के लिए आ गया था। उधर मयंक का दोस्त उसके साथ पढ़ने के लिए आया था। वह ज़ोर ज़ोर से बातें करके पढ़ रहा था। इसी से ज़रा देर को मैं यहाँ आ गया। दुनिया भर पढ़ने को यहीं आएगी। पहले ही बहुत जगह है ना। उधर वहाँ अपना कमरा बंद किए पड़ी हैं। राम जाने किताबें पढ़ रही है या कुछ और। गीता के क्रोध ने ननद को भी लपेट लिया। बस भाभी, यह सब सुनाना है तो भैया को सुनाना। नहीं है जगह तो उन्हें कहो। वह लेकर दे देंगे कहीं राजमहल। गीता अवाक रह गई। अब ये छोटे छोटे बच्चे भी इस तरह पलटकर जवाब देने लग गए। सब अनंत की ही वजह से है। वह गुस्से से कांपने लगी। आने दो, वह आज ही बात करके रहेगी। जिस घर में उसकी इज़्ज़त नहीं, वहाँ वह एक पल भी नहीं रह सकती। उसके पापा ने तो कहा भी था कि फैक्ट्री के पास ही वह अनंत को छोटा सा फ्लैट किराए पर दिलवा सकते हैं। फिर आखिर ऐतराज़ क्या है? लेकिन उन्हें मेरी परवाह हो तभी ना। खुद तो सारा दिन ऑफ़िस में रहते हैं आराम से। मैं यहाँ घुटती रहती हूँ अकेली। सबके ताने सुनती रहूँ और गृहस्थी के काम धंधों में पिसती रहूँ। न अपनी मर्ज़ी से कहीं जा सकती हूँ, न किसी को बुला सकती हूँ। क्या यही सब पाने की उसने कल्पना की थी? उसने तो सोचा था छोटा सा घर होगा। वह उसे अपनी मर्ज़ी से सजा सवार कर अपने पति के साथ रहेगी। शाम को ऑफ़िस से लौटे पति के सीने से लगकर उसके दिन भर की थकान दूर करेगी। पर यहाँ तो कुछ और ही था। शाम को अनंत आया तो गीता के तेवर देखकर ही समझ गया कि दाल में कुछ काला है। कुछ पूछा तो फट पड़ी गीता। इससे तुम्हें क्या? तुम तो आधी ज़िंदगी ऑफ़िस में गुजारते हो, मुझ पर क्या बीतती है? तुम्हें इससे क्या मतलब? मेरे लिए इतना सा नहीं कर सकते? पापा ने तो यही देखकर पसंद किया था तुम्हें कि अच्छा खासा कमाने वाले इंजीनियर हो। उन्हें क्या पता था कि सारे कुनबे की गाड़ी में अकेले तुम ही जूते रहोगे। अनंत ने शांत होकर सब सुना और जैसे कुछ उसके अंतर में उबल कर रह गया। फिर भी उसने गीता का हाथ अपने हाथों में लेकर हल्के से दबा दिया। अरे दुष्ट, कहाँ चढ़ रहा है? उतर नीचे, देख गिर जाएँगे। अभी छोटे ही तो हैं, हाथ मत लगा उन्हें, उतर। अम्मा मयंक पर चिल्लाती आई, जो ऊपर चढ़कर कबूतर के बच्चों को हाथ से सहलाकर देख रहा था। कितने छोटे छोटे हैं, प्यारे प्यारे। अभी तो उनके पर भी नहीं उगे थे। सारा दिन बस घोंसले में ही पड़े रहते थे। हौले हौले चलने की कोशिश करते, पर कुछ दूर जाकर ही तिरछे होकर गिर पड़ते। फिर उनकी माँ उन्हें पंखों और चोट से सहलाकर वापस लाकर यथास्थान रखती।
अम्मा, ये खाते क्या हैं? और क्या खाएँगे? देखता नहीं इनके माँ बाप कैसे। दिन भर धूप में उड़ते रहते हैं इनके लिए। वे ही साज ढले लाकर देते हैं इनका दाना पानी। फिर जब ये उड़ने लग जाएँगे, तब तो ये खुद बाहर जाया करेंगे। कैसे उड़ेंगे ये छोटे छोटे अच्छा तू बातें बाद में बनाना, चल नीचे आ। अभी हाथ से गिरा देगा तो मर जाएँगे। कहती हुई अम्मा बाहर चली गई। क्यों रे, ये कोई टाइम है तेरा अखबार लाने का? सब स्कूल दफ्तर चले गए, अब कौन पढ़ेगा तेरा अखबार? अभी अभी अखबार वाले से लड़ भिड़ कर अम्मा भीतर आई थी कि सामने देखा, वह पड़ा पंख फड़फड़ा रहा था। जाने कैसे नीचे गिर गया था, शायद उड़ने की कोशिश की होगी, उसी में गिर गया। गौरा जरा इसे उठाकर ऊपर रख दे। जाने कैसे गिर गया है बेचारा। गौरा ने सुना तो भागती हुई आई और उस नन्हे से बच्चे को हाथ में उठा लिया। उसकी चोंच पकड़कर खिलवाड़ करने लगी। आज खाना खाते वक्त बाबूजी और अनंत दोनों इसी इंतज़ार में थे कि पहले दूसरा कुछ बोले। अनंत पहले बाबूजी के कानों को परख लेना चाहता था अच्छी तरह। वह समझाकर बता देगा बाबूजी को कि वह घर छोड़कर नहीं जा रहा। जरा ऑफ़िस की सुविधा के कारण ही वो फ्लैट ले रहा है। फिर क्या वह रोज नहीं तो सप्ताह में एक बार आकर मिलता रहेगा। शहर तो एक ही है। यहाँ भी तो सभी को परेशानी होती है। बच्चे छोटे थे तब निभ गया। एक न एक दिन तो प्रबंध करना ही था। कॉलेज में पढ़ने वाले बच्चे को पढ़ने की जगह नहीं मिलेगी घर में तो कैसे पढ़ सकेगा? गीता भी सारा दिन घर में अकेली बैठी बोर ही होती है। वहाँ से यूनिवर्सिटी भी पास है। कुछ चाहेगी तो ज्वाइन कर लेगी। मन भी बहल जाएगा। और आमदनी कुछ बढ़ी तो नुकसान देगी नहीं। आखिर इसलिए तो पढ़ाते लिखाते हैं लड़कियों को। बाबूजी सोच रहे हैं उन्होंने कहाँ गलती कर दी। अच्छे भरे पूरे परिवार की बहू तलाश की। वह भी सबके साथ एडजस्ट नहीं हो सकी। आखिर वहाँ भी तो वह अपने भाई बहनों के साथ रहती आई है। जितनी लंबी चादर होती है, उतना ही पैर पसारा जाता है। कितनी इच्छा थी कि सब साथ ही रहेंगे। बच्चे आँखों के सामने ही रहेंगे तो अच्छा है। अनंत को इसी शहर में नौकरी मिली देखकर कितना प्रसन्न हुए थे वे। पर अब उसे बिना इच्छा के घर में रखकर बांधा तो नहीं जा सकता। फिर दूसरे छोटे बच्चे हैं घर में, उनके लिए जहर नहीं घोलना चाहते। आखिर हम ऐसा क्यों करें? अनंत के ऑफ़िस का ट्रक आ गया, उसमें सामान रखा जा रहा है। कमरे से उसकी शादी में मिला सामान सब एक एक करके आ रहा था। गीता अपने कमरे में एक एक चीज़ को परख कर देख रही थी। कौन सी यहाँ की है, कौन सी साथ ले जाने की है। बाबूजी का चेहरा भावशून्य था। वे उसी तरह बैठक में अखबार में आँखें गड़ाए बैठे थे। मानो इस सबसे उनका कोई वास्ता ही नहीं।
धूल उड़ाता हुआ ट्रक चला गया। साथ ही टैक्सी में बैठे अनंत और गीता भी चले गए। माँ ने तो कहा भी, चल, हम साथ चलते हैं, आज वहाँ सब ठीक ठाक करके आ जाएंगे। पर गीता ने ही सोचा, क्यों कष्ट दे किसी को। फिर वहाँ दीदी आ ही जाएंगी, मम्मी को भी फ़ोन करवा दिया था, पहुँच जाएंगी। बहुत गर्मी है, आंचल से पसीना पोंछती अम्मा गौरा पर चिल्ला रही हैं। अरे कहाँ मर गई, इससे तो एक जगह बैठना होता ही नहीं। अब देखो उड़कर चल देगी। छुट्टी का दिन है, ढेरों काम है, और ये है कि इसे कुछ परवाह ही नहीं। गौरा ओ गौरा। गौरा आकर खड़ी हो गई, बोली, क्या है अम्मा, तुम्ही ने तो पड़ोस में भेजा था काम से, आ रही थी बस, कहो तो काम क्या है। सुन बेटी, जरा झाड़ू लेकर कबूतर का घोंसला हटा दे वहां से, बेकार में गंदगी हो रही है, देख तो। मगर बच्चे हैं ना उसमें तो। अरे कहाँ धरे हैं बच्चे, उड़ गए वो भी अपनी अपनी दुनिया में, अब नहीं आएंगे वे। आंखें पोंछती अम्मा को एकटक देखती गौरा झाड़ू लेने बढ़ रही है घोंसला साफ करने को। अभी आप सुन रहे थे प्रबोध कुमार गोविल जी की लिखी कहानी अब नहीं आएंगे वे।